Hello friends, welcome back to my channel. देखिए फ्रेंड्स, आज मैं आपको ये दो कलर का बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल डिज़ाइन बताऊंगी, जो कि बहुत ज़्यादा इजी है बनाने में। और देखिए फ्रेंड्स, देखने में भी कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। आप अपने हिसाब से इसमें कलर कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए आपको सिक्स के मल्टीपल पे फंदे लेने हैं और दो फंदे एक्स्ट्रा लेने हैं। और देखिए फ्रेंड्स, ये बैक साइड से इस तरीके का दिखेगा। ये देखिए, और मेरे इतने पैटर्न में ट्वेंटी सिक्स फंदे हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको आपका बॉर्डर रेडी करना है। बॉर्डर रेडी करने के बाद बैक साइड से आपको सबसे पहली जो रो है बैक साइड से वो उल्टी बुननी है। और देखिए फ्रेंड्स, जो उल्टा बुनना है वो आप थोड़ा ढीला उल्टा बुनेंगे, जैसे ये फंदा थोड़े ढीले हाथ से बुनेंगे आप इन्हें। ये देखिए इस तरीके से। देखिए ये फर्स्ट रो है, ये पूरी उल्टी बुनी जाएगी। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, आपकी रो वन कंप्लीट हो गई है। अब देखिए हम ये हमारी देखिए फ्रंट साइड आ गई है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे धागा चेंज करना है, ठीक है। धागा चेंज करेंगे, उसके बाद हमें फर्स्ट के तीन फंदे, देखिए एक एज स्टिच है, इसे भी हम इसी कलर से बुनेंगे। देखिए तीन आपके, एक दो तीन फंदे सीधे हो गए ऐसे, ठीक है। अब आपको तीन फंदे सीधे, देखिए दो सीधे और एक दो स्लिप, फिर दो सीधे। देखिए फ्रेंड्स, ये एज स्टिच है, इसे आप हटा लीजिए। और ये जो छह फंदे हैं ये आपकी पूरी रो में रिपीट होंगे। ये देखिए, फिर देखिए आपको एक दो सीधे, एक दो स्लिप, फिर एक दो सीधे, ठीक है। फिर देखिए एक दो सीधे, एक दो स्लिप, एक दो सीधे, ये देखिए। फिर देखिए फ्रेंड्स, एक दो सीधे, एक दो स्लिप, फिर एक दो सीधे, ठीक है फ्रेंड्स। ये आपका एज स्टिच है, तो आप इसे भी इसी कलर से बुन लेंगे। ये देखिए, ये आपकी रो टू कंप्लीट हो गई है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये आपकी रो थर्ड है, बैक साइड है। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, जो फंदे आपको जैसे दिख रहे हैं आपको वैसे ही बुनने हैं। देखिए जो दो फंदे स्लिप हैं ये स्लिप करने हैं, बाकी आपको ये जो जैसे दिख रहे हैं वैसे बुनने हैं और ये आपको बैक साइड से उल्टे बुनने हैं। ये देखिए, एक, देखिए तीन आपके साइड में उल्टे हैं, ये हो गए, और ये दो हम अभी भी स्लिप करेंगे। फिर देखिए दो उल्टे, ठीक है, फिर दो उल्टे, एक दो स्लिप, फिर दो उल्टे, ठीक है, फिर दो उल्टे, एक दो स्लिप, फिर दो उल्टे, फिर दो उल्टे, दो स्लिप, फिर दो उल्टे। ये देखिए एज स्टिच है, ये भी उल्टा हो जाएगा। ये देखिए ये रो थर्ड कंप्लीट हो गई है। देखिए आप फ्रेंड्स आपकी ये राइट साइड है और ये रो फोर्थ है। देखिए इसमें आपको क्या करना है, जो ये जो दो फंदे हैं ये इसको, ये बुनाई को आपको ट्विस्ट करना है राइट और लेफ्ट को। देखिए कैसे करना है। पहला फंदा अब देखिए अभी हमको अब धागा भी चेंज करना है, ठीक है। अब हमें फर्स्ट वाला धागा ही लगाना है, ये धागा लगाया, ये देखिए ये तो एज स्टिच है, ये हो गया साइड में। अब इस फंदे को हमें यहाँ लेके आना है और इस फंदे को यहाँ लेके आना है। इसके लिए देखिए पहले हमको ये दो फंदे छोड़ के पहले थर्ड वाले को हमको बुनना है। ये देखिए ऐसे सीधा बुनेंगे यहीं से, एक, ये सीधा हो गया, ठीक है। अभी इसे स्लिप नहीं करेंगे, यहाँ से ये फंदा नहीं, नहीं उतारेंगे, पहले ये दो फंदे बुनेंगे हम, ठीक है, आगे वाले एक दो, ठीक है, ये दो बुन लिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये इस वाले फंदे को यहाँ लेके जाना है, ठीक है। इसको लेफ्ट साइड को ट्विस्ट करना है, तो इसके लिए आप इसे हल्का सा इसे बाहर निकाल लीजिए थोड़ी देर के लिए, बस जब तक ये दो फंदे बुनते हैं। ये देखिए ये दो फंदे बुने, उसके बाद आप इसे इस तरीके से उठा लीजिए और फिर आप इसको सीधा बुन लीजिए। ये देखिए इस तरीके का हो गया फ्रेंड्स। फिर देखिए फिर आपको राइट करना है, तो राइट में तो आपको पहले वो ये फंदा बुनना है स्लिप वाला, उसके बाद ये दो जो फंदे हैं वो बुनने आगे वाले, ये हो गया। अब आपको लेफ्ट को लेके जाना है तो इससे पहले बाहर निकाल लीजिए। देखिए फ्रेंड्स ये सबसे इजी वे है। ये देखिए इस तरीके से हो गया। अब इसे आप ये देखिए उठा लीजिए और इसको आप फिर से बुन लीजिए। ये देखिए ऐसे। फिर देखिए ये पहले इसको बुनेंगे ऐसे, फिर ये दो फंदे आगे वाले बुनेंगे, फिर इसे उतारेंगे और फिर लेफ्ट करने के लिए पहले इसे बाहर निकाल लेंगे, उसके बाद एक दो सीधे बुनेंगे, फिर देखिए इस तरीके से ये हो गया। फिर राइट करना है तो पहले हमको स्लिप वाला फंदा बुनना है, फिर आगे के दो फंदे बुनने हैं सीधे, एक दो, फिर इसे बाहर निकालेंगे, लेफ्ट करनी है, फिर ये दो बैक वाले पहले बुनेंगे ऐसे, ये, फिर इसे हम सिलाई में ले लेंगे ऐसे, फिर इसको हम ये देखिए ऐसे हो गया। और ये लास्ट एज स्टिच है तो ये भी हमारा सीधा हो जाएगा राइट साइड से। ये देखिए फ्रेंड्स देखिए फ्रेंड्स, ये फोर रोज़ का हमारा रिपीट पैटर्न है। ये फोर रोज़ हो गए और देखिए ये हमारी बुनाई मैंने यहाँ से फ्रेंड्स आपको बना के दिखाया है। ये देखिए इस तरीके का बन के रेडी हुआ है। बस अब आपको बैक साइड में फिर एक रो उल्टी बुननी है और उसके बाद से आपको यही बुनाई रिपीट करनी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा सुंदर बुनाई बन के रेडी हुई है। ये देखिए इसे आप अपने बेबी स्वेटर्स में और लेडी कार्डिगन में डाल सकते हैं और अगर आप चाहें तो कैप भी बना सकते हैं इसमें, ठीक है। और फ्रेंड्स इसे आप थोड़ा ढीला ही बुनें तो सही रहेगा है। देखिए क्योंकि ये पूरा डबल बनता है। देखिए फ्रेंड्स पूरा डबल बनता है तो इसमें थोड़ा सा धागा भी आपका ज़्यादा लगेगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you.